Hey everyone, welcome back to TheLaymanWay, जहाँ पे हम November के Current Affairs को डिस्कस कर रहे हैं फॉर UPSC CSE 2022। <clears throat> और आगे बढ़ने से पहले फर्स्ट मार्च को CSAT का कोर्स लॉन्च हो रहा है, so please go and register for the course on www.thelaymanway.com and if you are new to the channel, do not forget to like, share and subscribe. तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं और आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। थोड़ा छोटा ही रहेगा, ज़्यादा लंबा नहीं है, है ना। तो चलिए जल्दी से आगे करके आज November Current Affairs हम ख़त्म कर देंगे। तो आज का जो पहला <clears throat> article है that is about Lakhpati self help groups women initiative, ठीक है। तो ये सबसे पहली बात, इनिशिएटिव किसका है? ये इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, है ना। क्यों है ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट का? क्योंकि इसमें rural self help groups women पे कॉन्सेंट्रेट किया गया है ना। तो हम ये इंश्योर करेंगे कि जो rural self help groups women है हमारी, है ना, वो उनका जो जो भी इनिशिएटिव है, वो भी जो बिजनेस कर रही हैं, उनसे हम उनके उनको बेसिकली ये इंश्योर करेंगे कि कम से कम वो एक साल में एक लाख रुपए कमा लें, है ना। इतना हम इंश्योर कर लेंगे कि वो जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स वुमेन है कम से कम एक साल में एक लाख रुपए कमा ले, है ना। ये हम इंश्योर करेंगे। टारगेट ये है कि हम लाइवलीहुड प्रोवाइड करेंगे 25 million rural self help groups women को इन नेक्स्ट टू ईयर्स, है ना। तो ये इसका टारगेट है। मेन मेन पॉइंट मैंने आपको बता दिया। टारगेट क्या है? 25 million rural self help groups women को हम नेक्स्ट टू ईयर्स में लाइवलीहुड प्रोवाइड करेंगे। किसका इनिशिएटिव है? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट का। किस पे कंसंट्रेट कर रहा है? Rural self help groups women पे कंसंट्रेट कर रहा है। नाम में भी देखो, नाम में क्या है, नाम में क्या लिखा है? लखपति। लखपति मतलब लाख, मतलब वन लाख टू लाख इस टाइप से होता है ना। लखपति मतलब जो लाखों में डील करता है। तो हम बेसिक मिनिमम ले रहे हैं लखपति मतलब वन लाख कम से कम उनका पर एनम जो है वो हम इंश्योर करेंगे कि उनको वो अर्न करें, ठीक है। समझ में आ गया। दूसरा क्या है? दूसरा article is about Padma awards, है ना। तो <clears throat> इंपॉर्टेंट है ये, पढ़ लेते हैं इसको। पद्मा, अभी इस साल के जो पद्मा अवार्ड के एक सौ उन्नीस रेसिपिएंट्स का नाम लिस्ट में आया है ना। तो पद्मा अवार्ड बेसिकली जो है वो हर <clears throat> पद्मा अवार्ड जो हैं वो बेसिकली हर जब आपको अगर एक बार पद्मा अवार्ड मिल गया होता है तो उसके बाद पाँच साल बाद आपको फिर से वो मिलता है, है ना। एनुअल रिपब्लिक डे पे इसको लॉन्च किया जाता है ना। इसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि ये रिकॉग्नाइज करता है सारे achievements in all the fields of activities और disciplines where an element of public service involve, है ना। तो जहाँ भी पब्लिक सर्विस पे किसी ने अच्छा काम किया रहता है उसको हम पद्मा अवार्ड देते हैं, है ना। ये एज अ टाइटल यूज़ नहीं हो सकता, है ना। ये आर्टिकल आपका जो फंडामेंटल राइट है, है ना, एटीन एबॉलिशन ऑफ टाइटल्स, ठीक है।
तो उससे भी आपको पता चलता है कि भाई हम टाइटल अब कोई यूज़ नहीं कर सकते, है ना। तो ये प्रीफिक्स और सफिक्स के टाइप में भी ये यूज़ नहीं हो सकता, है ना। पद्म विभूषण जो है वो इसका हाईएस्ट कैटेगरी ऑफ अवार्ड है, है ना। The awards are given in various discipline fields such as art, social work, public affairs, science and engineering, trade, industry, medicine, literature, education, sports and civil service. तो इन सब, इन सब कैटेगरीज में पद्मा अवार्ड्स को दिया जाता है, है ना। तो हमको याद ये रखना है <clears throat> हमको याद ये रखना है कि अगर किसी को एक बार मिल चुका है, है ना, तो अब उसको अगले पाँच साल तक नहीं मिल सकता है ना। पाँच साल जब हो जाएंगे उसके बाद ही मिल सकता है ना। ऑब्जेक्टिव ये रहता है कि हम जो जिसने भी बहुत ज़्यादा अच्छा काम किया है पब्लिक सर्विस में उसको हम अवार्ड करें, है ना। पद्म विभूषण इसका हाईएस्ट कैटेगरी ऑफ अवार्ड है, ये हमको याद रखना है, है ना। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव के बारे में बात करते हैं। तो इसका थर्ड एडिशन बेसिकली लॉन्च हुआ है ना। क्या इसका मकसद है कि हम हार्नेस करेंगे collective wisdom wisdom of practitioners of maritime security and academia towards garnering outcome oriented maritime thought. तो बेसिकली कुछ नहीं है इसमें, जो ऐसे प्रैक्टिशनर्स हैं जो मैरीटाइम सिक्योरिटी में बहुत ही बहुत ज़्यादा you know wisdom है, विजडम मतलब बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते हैं वो, उनकी हम उनकी हम नॉलेज को यूज़ करके मैरीटाइम सिक्योरिटी को बेसिकली इन्हेंस करेंगे, है ना। थीम इसका ये था कि maritime security and emerging non traditional threats, a case for protective roles for I O R navies, ये इसका थीम है ना। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है पहली बात। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, tele law on wheels campaign, है ना। Tele law on wheels campaign क्या है? टेली का मतलब क्या होता है? टेलीफोन, टेलीग्राफ, है ना, इस टाइप से कुछ रिलेट कर पा रहे हो। टेली मतलब ऐसा है कि टेली टेलीफोन में क्या होता है, आप एक जगह पे बैठे रहते हो, कोई आपका दूसरा दूसरी जगह पे बैठा रहता है ना, तो आप बात करते हो, है ना। अगर टेली, अब टेली मतलब कि अगर डिस्टेंस आपको सेपरेट कर रहा है तो तब भी आप बात कर पा रहे हो, है ना। ज़रूरी नहीं कि आप फेस टू फेस हो तभी कर पा रहे हो। तो टेली लॉ ऑन व्हील्स मतलब कि हम बेसिकली जुडिशियल सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। कैसे प्रोवाइड करोगे? जैसे ई कोर्ट्स के थ्रू, है ना, या फिर मतलब डिजिटल एप्लीकेशन के थ्रू, इस टाइप से, समझ में आ रहा है। As a part of this campaign, a series of activities are being undertaken to empower people through pre-litigation advice for rightful claiming their entitlements and timely redressal of their difficulties, है ना। मतलब कोर्ट में जाने की ज़रूरत ना पड़े, प्री लिटिगेशन में ही आपका सब चीज़ें हो जाएं। तो इसमें हम क्या करेंगे, कॉमन सर्विस सेंटर्स की हेल्प से basically e governance, common service sorry common service centres e governance के थ्रू हम जस्टिस प्रोवाइड करेंगे, which has a network of four lakh plus digitally enabled common service centres across the country, है ना। इनको जो है कॉमन सर्विस सेंटर्स को इनको कानूनी सलाह सहायक केंद्र बनाया गया है इस पर्पज़ के लिए, है ना। इसके लिए एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च की गई है, है ना, जिसने लॉन्च किया ministry of law and justice ने। इसमें क्या होगा, बेनिफिशरीज जिनको जिनको लॉ के बारे में you know जिनको लॉ मतलब जिनको वो चाहिए, जैसे मान लो मेरे मेरे को केस लड़वाना है ना, तो मेरे को लॉयर चाहिए, तो मैं बेनिफिशियरी हुआ उसका, है ना, तो उसको किससे कनेक्ट करेगी, लॉयर से, है ना।
ताकि वो उनको लीगल एडवाइस और कंसल्टेशन दे पाएँ। तो टेली लॉ मतलब लीगल एडवाइस मेरे को चाहिए, है ना। तो लीगल एडवाइस आपको कैसे भी मिल सकती है, मोबाइल ऐप के थ्रू मिल सकती है, है ना। तो जैसे प्रैक्टो में होता है ना, प्रैक्टो में आपको अगर कोई प्रैक्टो जो है ऐप है, है ना, मेडिकल ऐप है, उसमें क्या होता है अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो। डॉक्टर आपके पास आके आपको कंसल्ट थोड़ी करता है, या तो आप फ़ोन पे बात कर लेते हो या फिर आप चैट के थ्रू बात कर लेते हो ना, आप अपने सिम्टम्स बताते हो और वो आपको सलाह देता है, है ना। तो इसी टाइप का लॉ के लॉ में भी होगा, है ना। तो ये है टेली लॉ ऑन व्हील्स। उसके बाद आगे बात करते हैं leadership group for industry transition. तो ये किसने प्रिसाइड किया? इंडिया और स्वीडन ने, है ना। It was presided by India and Sweden and was launch by prime minister of Sweden and India with support from the World Economic Forum, ठीक है, during UN Securities General Climate Action Summit in 2019 in New York. तो 2019 न्यूयॉर्क में इसको लॉन्च किया गया था, है ना। <clears throat> किसने होस्ट किया था? स्टॉकहोम एनवायरनमेंट इंस्टीट्यूट ने। पर्पज़ इसका क्या है? इसका पर्पज़ ये है कि भाई हम लो कार्बन इकोनॉमी की तरफ मूव करेंगे, लो कार्बन ट्रांजिशन करेंगे, है ना। कैसे करेंगे? प्राइवेट सेक्टर कंपनीज का पार्टिसिपेशन करके, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा एमिट करती है ना, तो <clears throat> उनका पार्टिसिपेशन कम करके, मतलब उनका उनका पार्टिसिपेशन इंश्योर करके उनको हम लो कार्बन की तरफ मूव करेंगे, है ना। कौन कौन से सेक्टर्स पे स्पेशल फोकस है? Iron and steel, aluminium, cement and concrete, petrochemicals, fertilizers, bricks, heavy duty transport, इन सब पे फोकस है, है ना। उसके बाद आ, आगे बात करते हैं दुआरे राशन स्कीम। दुआरे मतलब होता है डोर, है ना। तो ये बेसिकली वेस्ट बंगाल में लॉन्च हुई है। इसमें क्या कर रहे हैं ये लोग, डोर स्टेप पे आपको राशन प्रोवाइड करेंगे, है ना। तो यही है दुआरे राशन स्कीम, है ना, डोर पे राशन आएगा, है ना। उसके बाद आगे बात करते हैं about bribery risk matrix 2021। किसने रिलीज़ करी है? It is release by Trace. ये ट्रेस क्या है? ये एक anti bribery standard setting organisation है, है ना। ये चार पैरामीटर्स पे रैंक करती है। कौन कौन से चार पैरामीटर्स हैं? Business interaction with the government, anti bribery deterrence, transparency, civil society oversight, है ना। तो इन सब चार पैरामीटर्स पे ये रैंक करती है। इंडिया की पोजीशन अभी थोड़ी ख़राब हुई है, 2021 में एटी सेकेंड पोजीशन हुई है, पिछले साल इनकी सेवेंटी सेवन्थ रैंक थी, है ना। तो पाँच प्लेसेस गिरी है इंडिया, है ना। उसके बाद आगे बात करते हैं about migration and development brief report. तो migration and development brief report किसने रिलीज़ की है? वर्ल्ड बैंक ने, याद रखना। एम इसका क्या है, नाम में क्या है? माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट, है ना। तो माइग्रेशन को एनालाइज करेंगे, है ना। The report aims to provide an update on key developments especially in the area of migration and remittance flows and related policies over the past six month. तो कितना माइग्रेशन अंदर आया है, कितना माइग्रेशन बाहर हुआ है ना, इन सब के बारे में आपको डेटा देगी, है ना। तो रिपोर्ट जो है एक साल में दो बार आती है, है ना। इंडिया जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट रेसिपिएंट है इन टर्म्स ऑफ रेमिटेंस, है ना। तो बहुत ज़्यादा रेमिटेंस होता है इंडिया। इंडिया में 2021 में 87 बिलियन डॉलर का रेमिटेंस आया था, है ना। India has received over 83 billion dollars in remittance in 2020। तो पिछले साल 83 बिलियन डॉलर था, इस साल 87 बिलियन डॉलर्स है, है ना। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, special credit link capital subsidy scheme के बारे में बात करते हैं।
तो ये जो स्कीम है it aims to help in meeting the technology related requirements of enterprise in services sector, है ना। तो जितने भी <clears throat> जितने भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं ना, उनको ये कंपनीज में जितनी भी टेक्नोलॉजी रिलेटेड रिक्वायरमेंट्स हैं उनको ये मीट करती है। किस सेक्टर में? सर्विसेज सेक्टर में, है ना। तो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जितनी भी सर्विस सेक्टर्स में रिक्वायरमेंट है उनको ये मीट करती है, है ना। तो इसमें सब्सिडी दी जाती है, कैसे? क्रेडिट के फॉर्म में, है ना। किसको किसको दी जाती है? S C S T micro and small enterprises को, without any sector specific restrictions on technology degradation. कोई सेक्टर स्पेसिफिक इस पर लिमिट नहीं है कि इस सेक्टर में आप इतना दे सकते हो, इस सेक्टर में इतना दे सकते हो, है ना। तो ये है credit, special credit link capital subsidy scheme, है ना। उसके बाद आगे बात करते हैं global state of democracy report के बारे में। ये किसने रिलीज़ करी है? International Institute for Democracy and electric electro sorry electoral assistance, है ना, sorry International Institute for Democracy and Electoral Assistance, इसने इसको रिलीज़ की है। एम क्या है कि to review the state of democracy around the world over the course of 2020 and 2021। तो डेमोक्रेसी कहाँ कैसी चल रही है उसको ये बेसिकली एनालाइज करती है ना। उसके बाद गैलेंट्री अवार्ड्स की बात करते हैं। गैलेंट्री अवार्ड्स किस लिए मिलते हैं? ब्रेवरी के एक्ट के लिए मिलते हैं। किनको किनको? आर्म्ड आर्म्ड फोर्सेस के पर्सनल्स को, ऑफिसर्स को, या फिर सिविलियंस को, या फिर कोई भी अदर लॉफुली कॉन्स्टिट्यूटेड फोर्सेस को, है ना। <coughs> कौन एप्लीकेशन लेता है इसकी? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, है ना। दो साल <clears throat> एक साल में दो बार लेती है from the armed forces and union minister of home affairs for gallantry awards. <coughs> Sorry. उसके बाद आगे बात करते हैं एल साल्वाडोर बिटकॉइन सिटी के बारे में। पहली इकलौती ऐसी सिटी बन गई है जिसने बिटकॉइन को as a legal tender recognise कर लिया है। लीगल टेंडर क्या होता है? कोई भी ऐसा you know जैसे करेंसी मान लो जो लीगली एक्सेप्टेड होगा पेमेंट सेटलमेंट में, है ना। मान लो मैं जाके सब्जी खरीदता हूँ, है ना, तो सब्जी खरीद के मैं उसको नोट देता हूँ या रुपए देता हूँ, है ना, तो वो एक लीगल टेंडर है। He is bound to accept. कोई आपको मना नहीं कर सकता कि भाई हम, हम हमको इतने वैल्यू का जो मैंने आपको इतनी वैल्यू प्रोवाइड करी है तो आप उसके लिए हमको पैसे, मतलब आप समझ रहे हो ना क्या बोल रहा हूँ। मतलब जैसे मान लो आप जाते हो सब्जी लेने, है ना, तो आप उसको जाके चेक दोगे तो वो चेक मना कर सकता है क्योंकि cheque is not a legal tender, मतलब legal form of payment acceptable नहीं है ये चेक, है ना। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो लीगली एक्सेप्टेड है, है ना, लीगली एक्सेप्टेड है as a form of payment, है ना, आप पेमेंट करने के लिए वो particular mode of payment use कर सकते हो, तो that is called a legal tender. जैसे इंडिया में नोट्स और कॉइन्स है ना, नोट्स और कॉइन्स चलते हैं, चेक और डी डी वी डी थोड़ी दोगे जाके वहाँ पे आप, है ना, तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा because that is not a legal tender, है ना, that is called legal tender. उसके बाद आगे बात करते हैं अबाउट ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट, है ना।
तो <clears throat> क्या है ये एक मल्टी स्टेक होल्डर इनिशिएटिव है। कौन कौन है इसमें? Stake holder group, independent expert groups होते हैं और रिपोर्ट सेक्रेटेरिएट होता है, है ना। तो अभी इसके बारे में, इस रिपोर्ट के बारे में थोड़ी बात करते हैं, इसकी की फाइंडिंग्स के बारे में बात करते हैं। तो <clears throat> इसमें ये बोला गया है कि जो इंडिया में you know वुमेंस हैं उनका half, half of the Indian women जो कि 15 से 49 ईयर्स की एज में है वो एनीमिक है, है ना। ये ध्यान रखना क्या है, एनीमिक है। एनीमिक में, एनीमिया में क्या होता है, आयरन की डेफिशिएंसी हो जाती है ना। India has made no progress in और is worsening on reducing childhood wasting. मैंने बताया था आपको वास्टिंग क्या होता है, what is, what is wasting and stunting. तो जब हाइट के कंपैरिजन में आपका वेट बहुत कम होता है दैट इज़ कॉल्ड वास्टिंग। और स्टंटिंग क्या होता है, जब आपकी उम्र के हिसाब से आपकी हाइट जो है वो बहुत छोटी रहती है, दैट इज़ कॉल्ड स्टंटिंग। तो इंडिया ने वास्टिंग में कोई, चाइल्ड वास्टिंग में कोई प्रोग्रेस नहीं, अ, दिखाया है ना। Over 70% of the Indian children under 5 years of age are affected by wasting. तो ये डेटा है जो आप मेंस वगैरह में कोट कर सकते हो, है ना। ग्लोबल न्यूट्रिशन टारगेट्स की अगर हम बात करें तो 2012 में जो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली है उसने 6 ग्लोबल न्यूट्रिशन टारगेट्स को आइडेंटिफाई किया था for material in <coughs> sorry not material maternal, माँ के लिए, इन्फेंट के लिए, यंग चाइल्ड के लिए, है ना, जिसको 2025 तक मीट करना है। उसके बाद आगे बात करते हैं about state of food and agricultural report 2021 के बारे में। तो जो एफ ए ओ है उसने इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया है। सिंस फूड एंड एग्रीकल्चर है तो नाम से पता चल जाएगा, एफ ए ओ रटने की ज़रूरत ही नहीं है। क्या करेगा ये, <clears throat> जो एग्री फूड सिस्टम्स हैं उनको और रेजिलिएंट बनाएगा, ताकि वो शॉक्स और स्ट्रेसेस को एब्जॉर्ब कर पाए, है ना। जैसे मान लो ड्रॉट आ गया या सप्लाई बहुत कम हो गई, है ना, इस टाइप के जो शॉक्स और स्ट्रेसेस होते हैं उसको वो एब्जॉर्ब कर पाए, है ना। जो रिपोर्ट है वो एक एनुअल फ्लैगशिप रिपोर्ट है एफ ए ओ की, है ना, एनुअली आती है। It aims to bring, uh, it aims at bringing to a wider audience balanced science-based assessments of important issues in the field of food and agriculture. ठीक है, क्या एम है कि भाई जो साइंस बेस्ड असेसमेंट है वो हम फूड एंड एग्रीकल्चर के डोमेन में लेके आए हैं ना। तो ये था मिसलेनियस टॉपिक्स। तो अब November के you know current affairs ख़त्म हो गए। हमने जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थे वो तो हमने पहले ही कर लिए, थोड़े बहुत मिसलेनियस टॉपिक्स मेरे को लगा कि ये भी कवर कर लेते हैं, है ना, <clears throat> तो मैंने कर लिए ये भी कवर, है ना। इसके बाद वील स्टार्ट विद दिसंबर, है ना। तो अगले लेक्चर में हम दिसंबर का स्टार्ट करेंगे, है ना। तब तक के लिए you can log on to W W W dot the layman way dot com. तो चलिए अगले लेक्चर में मिलते हैं, है ना। और शॉर्ट्स के वीडियोस आई गेस आप पढ़ रहे होगे एक मिनट में, जो 1 मिनट 1 कंसेप्ट वाली सीरीज़ हमारी चल रही है, है ना। तो चलिए अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक हार्डवर्क करते रहिए and study hard. Thank you so much, bye bye and take care.